राहुल गांधी की अगुवाई में भारत जोड़ो यात्रा लगातार जारी है और यात्रा के दूसरे अहम पड़ाव में जहां हरियाणा से यात्रा गुजर रही है, तो वहीं राहुल गांधी ने कुरुक्षेत्र के पास प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए विरोधियों पर जमकर निशाना साधा है, बीजेपी पर निशाना साधा है, तो वहीं तपस्या और पूजा को लेकर बड़ा बयान दिया है। राहुल गांधी ने बदले हुए अंदाज में कहा है कि वो राहुल गांधी जिसकी चर्चा होती है वो राहुल गांधी अब नहीं है।
कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा के एक सौ चौदहवें दिन राहुल गांधी ने हरियाणा के कुरुक्षेत्र में दसवीं प्रेस कॉन्फ्रेंस की। राहुल गांधी ने जो कुछ कहा वो वाकई में हैरान करने वाला है। दरअसल total tv के सवाल के जवाब में राहुल गांधी ने जो कुछ कहा उसने सबको हैरान कर दिया। आइए आपको सुनाते हैं कि राहुल गांधी ने क्या कुछ कहा, लेकिन उससे पहले ये बता दें कि total tv ने सवाल पूछा था और राहुल गांधी ने क्यों कहा कि राहुल गांधी मर गया। हैरान मत होइए, जरा सुनिए।
राहुल गांधी आपके दिमाग में है, मैंने मार दिया उसको, वो है ही नहीं, मेरे माइंड में है ही नहीं, गया वो गया। जिस व्यक्ति को आप देख रहे हो वो राहुल गांधी नहीं है, वो आपको दिख रहा है। बात नहीं समझे आप। हिंदू धर्म को पढ़ो थोड़ा, शिव जी को पढ़ो, समझ आ जाएगी बात। ऐसे मत हैरान मत हो।
राहुल गांधी ने कहा कि जो राहुल गांधी आपके दिमाग में है मैंने उसको मार दिया। राहुल गांधी बीजेपी के दिमाग में है, सबके दिमाग में है।
राहुल गांधी आपके दिमाग में है, मेरे दिमाग में है ही नहीं। राहुल गांधी बीजेपी के दिमाग में है, मेरे दिमाग में है ही नहीं।
इस यात्रा में सर्द मौसम के बावजूद टी शर्ट पहनने को लेकर हो रही चर्चाओं पर भी total tv ने राहुल गांधी से सवाल किया। जवाब में राहुल गांधी ने कहा कि इसको लेकर मुझे मम्मी से भी डांट पड़ी है।
डांट पड़वा दी आपने मुझे, टी शर्ट टी शर्ट कर करके मामा ने डांट मार दी मुझे कि तुम कैसे घूम रहे हो।
धर्मनगरी कुरुक्षेत्र में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए राहुल गांधी गीता भवन में दिए गए भगवान श्री कृष्ण के उपदेश की याद दिलाना भी नहीं भूले। राहुल गांधी ने कहा कि वो अपना काम कर रहे हैं, फल की इच्छा नहीं रखते।
का मुझे कुछ लेना देना नहीं है, इमेज में कुछ इंटरेस्ट नहीं है।
सप्लीमेंट्री मत।
जो इमेज आप रखना चाहते हो रख दो, अच्छी रखनी है रख दो, खराब रखनी है रख दो, वो आपका है, मेरा नहीं है। कोई फर्क नहीं पड़ता मुझे, मुझे अपना काम करना है।
धर्मनगरी कुरुक्षेत्र में राहुल गांधी ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि ये देश तपस्वियों का है, पुजारियों का नहीं। राहुल गांधी ने कहा कि मैं तपस्वी था, अब भी हूं, चाहे वो सकारात्मक हो या नकारात्मक, उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता और वो अपने काम कर रहे हैं। ये देश तपस्वियों का है। राहुल ने कहा कि जैसा कि गीता में है। राहुल गांधी ने बीजेपी पर हमला बोला और आरोप लगाया कि भाजपा केवल पूजा करा रही है, जबकि कांग्रेस तपस्वियों की पार्टी है।
राहुल गांधी ने आगे कहा कि हाथ का निशान जो कांग्रेस पार्टी का सिंबल है, ये अभय मुद्रा है। गौतम बुद्ध, भगवान महावीर और गुरु नानक जी भी इस मुद्रा में देखे जाते हैं। ये शिव की पहचान है जो कि एक तपस्वी समझ सकता है। राहुल ने भारत जोड़ो यात्रा से इसे जोड़ते हुए कहा कि आपको कांग्रेस नेता राहुल गांधी की तपस्या दिख रही है। हिंदुस्तान का एक मजदूर या किसान नहीं है जो मुझसे ज्यादा चला है, पर चर्चा केवल मेरी हो रही है। राहुल ने कहा कि जब अर्जुन ने मछली की आंख पर निशाना साधा तो उन्होंने ये नहीं बताया कि वो आगे क्या करेंगे। गीता में भी कहा गया कि वो अपना काम करो, लेकिन पार्टी के कार्यक्रम हैं जो भारत जोड़ो यात्रा समाप्त होने के बाद भी जारी रहेंगे और इस यात्रा के नतीजे उसके बाद ही सामने आएंगे। राहुल गांधी ने कहा कि यात्रा का लक्ष्य बीजेपी के विभाजनकारी एजेंडे के खिलाफ है और ये राजनीतिक यात्रा नहीं है, बल्कि लोगों को जोड़ने के लिए है। ये विचारधारा की यात्रा है। बीजेपी पर हमला बोलते हुए राहुल ने कहा कि बीजेपी जबरदस्ती लोगों पर अपनी पूजा थोप रही है, इसलिए प्रधानमंत्री किसी से बातचीत करने नहीं आते। भारत जोड़ो यात्रा अपने अंतिम चरण में है और जनवरी में श्रीनगर में समाप्त होगी। यात्रा पंजाब, फिर हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर में प्रवेश करेगी।
जाहिर है राहुल गांधी की अगुवाई में भारत जोड़ो यात्रा का काफिला लगातार आगे बढ़ रहा है। हरियाणा के बाद ये यात्रा पंजाब में प्रवेश करेगी, फिर हिमाचल में और उसके बाद जम्मू कश्मीर में। और यात्रा के इस अहम पड़ाव पर कुरुक्षेत्र में राहुल गांधी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कई अहम बातें कही हैं। कैमरामैन विदर्भ के साथ प्रदीप कुमार, टोटल न्यूज, कुरुक्षेत्र, हरियाणा।